एक गरीब धोबी था. उसके पास एक गधा था. गधा काफी कमजोर था क्योंकि उसे बहुत कम खाने को मिलता था. एक दिन धोबी को एक मरा हुआ बाग मिला. उसने सोचा, मैं गधे के उपर इस बाग की खाल डाल दूँगा और पडोसियों की खेतों में चरने के लिए काम कर गई. एक रात गधा खेत में चर रहा था कि उसे किसी गधे की रेंकने की आवाज सुनाई दी. उस आवाज को सुनकर वह इतने जोश में आ गया कि वह भी जोर-जोर से रेंकने लगा. गधे की आवाज सुनकर किसानों को गधे की असलियत का पता लग गया और फिर ग वाले की हुपत,